बिस्मिल्य रख्मान ररहीम, असलाम लेकूम, तमाम वीवर्स को मेरा धेर सारा सलाम, जीतो वीवर्स, हमने अपने पिछले लेक्चर के अंदर एडवर्ब की जिन दो टाइप्स को इन डिटेल डिसकस किया था, उनके नेम थे एडवर्ब अफ टाइम और एडवर्ब अफ मै दो वीवर्स, इस से पहले कि हम आज की इस लेक्चर का आगास करें, मैं आप से रिक्वेस्ट करूंका कि अगर अभी तक आप लोगों ने मीरे यूतीब चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया, तो काइनली मेरे यूतीब चैनल को सबस्क्राइब कर लें, ताके इस तरह की और interesting videos तक आपकी रसाई मुम्किन हो सके और viewers साथ ही साथ इस channel को ज़्यादा से ज़्यादा share भी करें ताके इन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैल सके तो आईए viewers start करते हैं हम अपने आज की इस lecture को अगर आप whiteboard पे focus करें तो मैंने adverb of place और adverb of frequency की definitions लिखी हुई है इनको हम read करते हैं और साथ साथ मैं इनको explain भी करता हूँ तो लिखा हुए an adverb which describes a place is called an adverb of place कि कोई ऐसा adverb जो के आपको place के बारे में जगा के बारे में describe कर रहा होगा तो ऐसे adverb को हम क्या कहेंगे adverb of place कहेंगे और इसकी निशानी क्या होगी it mostly answers where कि ये ज़्यादा तर जवाब देगा हमें where का कहां का जवाब देगा यानि कि कोई चीज कहां पर मजूद है हमें उसके बारे में बता रहा होगा ये उसकी निशानी है तो ऐसा adverb जो आपको place के बारे में describe करे उसे हम adverb of place कहते है और इसकी निशानी के है ये ज़्यादा तर हमें where का जवाब देगा कि कोई चीज कहां मजूद है कहां का जवाब दे रहा होगा ठीक है और adverb of place की दो types होती है एक होता है simple adverb of place और दूसा होता है interrogative adverb of place interrogative adverb of place में तो इसी तरहां से simple adverb of place में हमारे पास कौन से word आ जाते है वो तमाम अलफाज वो तमाम words जो के आपकी place के लिए use होते है place को indicate करने के लिए वो इसमें आ जाते है simple adverb of place में देखते है here है यानि के यहाँ there वहाँ outside किसी चीज के बाहर ठीक है यह सारे के सारे अलफाज आपको जगा के बारे में बता रहे होते हैं तहाँ यह सारे के सारे अलफाज आपके कौन से है adverb of place है और वो कौन से adverb of place है simple adverb of place है इसी तरह से weavers हम अब adverb of place को use करके देखेंगे sentence के अंदर नीचे दो sentence लिए हमें पहला sentence है, he is living far from my house, कि वो मेरे घर से far, दूर, उसका घर मेरे घर से दूर है, या वो मेरे घर से दूर रह रहा है, ठीक है, तो यह जो word far है, इसके अंदर, यह far word हमें क्या शो कर रहा है, यह adverb शो कर रहा है, कौन सा adverb शो कर रहा है, adverb of place, और adverb of place में से कौन सी इसकी type है, adverb of place में से, यह simple adverb of place का इजहार कर रहा है, तो wevers हमने देखा कि adverb of place कोई भी ऐसा adverb होता है, जो place को describe करता है, और इसकी दो ties थी simple adverb of place, और दूसरा interrogative adverb of place, interrogative adverb of place में हमने कहा, where एक वाहिद interrogative adverb of place है, इसके इलावा, वो तमाम अलफाज जो के जगा के लिए इस्तेमाल हो ठीक है, और उसकी भी कुछ examples आने यहाँ पर देखे, अब हम चलते है, adverb of frequency की तरफ, कि adverb of frequency क्या होता है, हमने अब तक adverb of manner को देख लिया, adverb of time को भी देख लिया है, adverb of place को भी कुछ दिर पहले देखा, अब चोथी जो type हम पढ़ने जा रहे हैं, यहाँ इस lecture की दूसरी overall यह चोथी adverb की type है, जो के है adverb of frequency, अब adverb of frequency क्या होती है, इससे read करते है, an adverb that tells occurring time of an action, कि कोई काम कितनी दफा हुआ है, ऐसा adverb जो आपको यह बताए, कि कोई काम कितनी दफा हुआ है, तो उस adverb को आप क्या कहते हैं, adverb of frequency, तो adverb of frequency में वो तमाम अलफाज शामिल होते है जो आपको यह बताते हैं, कि कोई काम कितनी दफा हुआ है, अब it mostly answers how many, इसकी निशानी क्या होती है, ज्यादा तर हमें how many का जवाब देता है, कितने का जवाब देता है, ठीक है, तो इसकी भी दो ties होती है, adverb of frequency की, यहाँ पर time लिखा हुआ है, इसको हम थोड़ा change कर देत हैं, यह adverb of frequency है, तो adverb of frequency जो होता है, frequency, यहाँ मैं Q तक रख रहू हुआ इसे, f, r, e, q, इसे मैं short करके बट it is frequency, तो adverb of frequency की भी दो types होती है, एक simple adverb of frequency होता है, और एक आपके बस interrogative adverb of frequency होता है, interrogative adverb frequency अकेला एक होता है और वो कौन सा होता है How many आपके पास interrogative adverb frequency में में शामिल होता है इस त News Simple adverb frequency में हमारे पास वो थमाम अलफास जो किसी action के बारेabel किसी गाम के बारे बारे बता रहे होते हैं कि कितनी दुफा ह liberté यानि कि इसमें आप देखें seldom कभी कभी sometime ये भी कभी कभी में आ जाता है ठीक है never कभी नहीं often ज़्यादा तर ठीक है इसी तहां से twice दो दफ़ा अब ये आपको क्या बता रहे हैं occurrence बता रहे हैं किसी काम के बारे में बता रहे हैं कि वो कितनी दफ़ा हो रहा है तो कोई भी ऐसा एडवर्ब जो आपको किसी काम के तदाद के बारे में बताए कि वो काम कितनी दफ़ा आप कर रहे हैं तो ऐसे एडवर्ब को आप एडवर्ब of frequency करते हैं अब इसकी हम sentence में भी मिसालें देख लेते हैं लिखा हुए I praised him twice कि मैंने उसकी दो दफ़ा तारीफ की अब यह दो दफ़ा है आपने यह काम कितनी दफ़ा किया दो दफ़ा अब यह काम की तदाद को बता रहा है कि आपने कोई काम कितनी दफ़ा किया लहाज़ा यहां पर जो twice है यह twice क्या हो जाएगा एडवर्ब ओफ फ्रिक्वेंसी हो जाएगा कि एडवर्ब फ्रिक्वेंसी किसी action के कितनी दफ़ा होने को जाहिर करता है कि कोई action कितनी दफ़ा हो रहा है ठीक है तो आपका यहां पर twice क्या हो जाएगा एडवर्ब फ्रिक्वेंसी हो जाएगा Adverb of frequency आपको ये बताता है कि कोई काम कितनी दफा हुआ है इसी तरह से how many times did you swim कि आप कितनी दफा तैरे तो यहाँ पे जो how many है ये आपके पास Adverb of frequency है और Adverb of frequency कौन सी टाइप है Interrogative Adverb of frequency है तो विवर्ड आज के इस lecture के अंदर हमने Adverb की दो एहम types को discuss किया एक हमने discuss किया Adverb of place को और एक हमने discuss किया Adverb of frequency को हमने देखा वो तमाम अलफास जो के place को describe करते हैं वो Adverb of place में आते हैं वो तमाम अलफास जो कि किसी action के routine को बताते हैं कि कितनी दफा वो action हो रहा है उन अलफास को हम Adverb of frequency कहते हैं तो विवर्स मैं उमीद करता हूँ कि आपको adverb of place और adverb of frequency के बारे में बेहतर तोर पर आज पता चल चुका होगा, अब आप इन दोनों किसम की adverb की types में कभी confused नहीं होंगे, और इसके बावजूद भी अगर आपको किसी किसम का सवाल होता है adverb के बारे में या adverb की types के बारे types को discuss करेंगे, thank you